हेलो एवरीवन, आज है 26 मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Adani Total Gas के बारे में। देखिए, आज अगर हम देखें तो मार्केट में बड़ी तेज़ी है। आज सेंसेक्स 400 अंक की तेज़ी दिखा रहा है, 421 बड़ी रफ्तार है। जबकि अदानी ग्रुप की हम बात करें तो Adani Total Gas 4% की गिरावट पर ट्रेड कर रहा है। इसके अलावा अदानी ट्रांसमिशन भी अगर आप देखो तो 4.5% टूट चुका है। अदानी ग्रीन में भी 1% की गिरावट है। हालांकि एंटरप्राइज 1% की तेज़ी पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन विल्मर अगर आप देखो तो यहाँ पर भी थोड़ी बहुत गिरावट है। और पोर्ट की बात करें तो ना ही तेज़ी है ना ही गिरावट है। पावर की बात करें तो यहाँ पर भी ना ही तेज़ी है ना ही गिरावट है। मतलब मार्केट अच्छे मूड में है, लेकिन अदानी के शेयर्स उतने अच्छे मूड में नज़र नहीं आ रहे हैं। और सबसे बड़ी गिरावट है Adani Total Gas और अदानी ट्रांसमिशन। रीज़न इनका सिंपल है भैया, M S I index, index से इनको जब से हटाया गया है, जो इनफ्लो कहते हैं वो कम हो चुका है। लेकिन वीडियो में हम बातचीत करेंगे स्पेसिफिकली अदानी गैस के बारे में कि क्या यहाँ पर खरीदारी के मौके बन सकते हैं कि नहीं, बनेंगे तो कहाँ पर बनेंगे, और जिसने बड़े वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है, 160 का पी है इसका, तो क्या करना चाहिए। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Adani Total Gas देखा जाए तो आज गिरावट है, लेकिन पिछले एक महीने में काफ़ी अच्छा ग्राफ रहा है। लगातार गिरा था ये 665 तक गया, लेकिन लेकिन उसके बाद तेज़ी आई 800 तक चला गया था ये, लेकिन अब फिर से गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ पर अगर बात करें पिछले एक साल की तब तो हालत और भी ज़्यादा ख़राब है, 68% की गिरावट है। लेकिन अगर मैं इसके हाई प्राइस से कंपेयर करूँगा जो कि 4000 के करीब था, तो वहाँ से तो गिरावट 80 से 85% की है, भयंकर गिरावट है। और देखो जब भी ये हज़ार के लेवल में आया है ना, अगर आप तेज़ी के बाद अगर बात करें, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद अगर हम बात करें, तो जब भी इसने गिरावट के बाद हज़ार का लेवल छुआ है, वापस गिरा है, वापस तेज़ी आई, वापस गिरा है, और जो सपोर्ट बना है वो जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कह सकते हो 675 के आसपास है। जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट थी 675 से इसने बाउंस बैक कर गया। इस बार भी ये 675 से नीचे गया था, 665 तक गया था ये, लेकिन वहाँ से दोबारा बाउंस बैक कर गया ये। और बाउंस बैक की वजह तो भैया सब कुछ सबको पता है कि जो सुप्रीम कोर्ट की बेंच है, पैनल है, उन्होंने क्लीन चिट दी थी कि ऐसा कुछ मिला नहीं है। उन्होंने ये कहा कि जो भी सेबी ने एविडेंस दिए हैं उसमें कुछ मिला तो है नहीं हमें, तो वो यहाँ पर दिक्कत है। लेकिन साथ में ये भी कि अभी और 3 महीने का टाइम दिया गया सेबी को अपनी फाइनल फाइनल रिपोर्ट सबमिट करने को लेकर, तो अगर वहाँ पर कुछ नहीं निकलेगा तो बहुत अच्छी बात होगी अदानी के लिए, लेकिन अगर कुछ निकल गया तो दिक्कत हो सकती है। लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि कुछ नहीं निकलेगा। जहाँ तक बात करें Adani Total Gas की, तो Adani Total Gas का जो कैसे कि वैल्यूएशन है वो देखो यार महंगा तो है, उससे आप इनकार नहीं कर सकते हैं। इसका मार्केट कैप 87,000 करोड़ के आसपास का है, लेकिन इसका पी अगर आप देखोगे तो भैया सबसे ज़्यादा है, 160 का है पी इसका।
और जब ये चार हज़ार का था तब तो भैया चार सौ के पी पे था, ये चार सौ पाँच सौ का पी था उस टाइम इसका। तो ये जो करेक्शन था वो अदानी के कुछ कंपनियों में, में, में होना चाहिए था, ये मैं मानता हूँ, ठीक है, कुछ कंपनी में होना चाहिए था, जैसे कि गैस हो गया, ठीक है, इवन एंटरप्राइज भी काफ़ी हाई चला गया था, ट्रांसमिशन और ग्रीन भी काफ़ी हाई चले गए थे, तो वहाँ पर इस गिरावट की ज़रूरत थी। लेकिन अभी जब गिरावट आई है तो भैया अट्रैक्टिव वैल्यूएशन बनते नज़र भी आ रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पर बात करें डिविडेंड की तो भूल जाओ कि आपको पे कर रहा है ज़्यादा, मुश्किल से 25 पैसा पर शेयर का सालाना ये डिविडेंड पे करता है। और जो इनके नतीजे इस बार के आए हैं वो उतने ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं थे। और रेवेन्यू में आप देखो तो कोई उतना बड़ा जंप नहीं आया है, जो इनके 1100-1200 करोड़ के रेवेन्यू है वही है, कोई जंप नहीं है। जबकि ग्रीन में बड़ा जंप आया, लेकिन गैस में वो जंप देखने को नहीं मिला है। प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो जो प्रॉफिट पहले 140 करोड़ के आसपास का था वो 103 करोड़ में सिमट के रह गया, तो कम प्रॉफिट हुआ था, इसकी वजह से भी गिरावट देखने को मिली थी हमें। और उसके बाद तो भैया जाहिर सी बात है गिरता चला गया, गिरता चला गया ये। और जहाँ तक बात करी जाए यहाँ पर देखो जो सबसे बड़ा गेम यहाँ पर होने वाला है वो होने वाला शेयर होल्डिंग पैटर्न में, क्योंकि देखो प्रमोटर के पास बड़ी क्वांटिटी है, 74.80% की प्रमोटर के पास क्वांटिटी, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। और एफ I देखो जो एफ I बदनाम है अदानी में कि यार एफ I के ऊपर शक बताया जा रहा है, लेकिन जो रिपोर्ट्स आई है, जो सुप्रीम कोर्ट के पैनल ने बोला है कि उन एफ I को लेकर भी उनको ऐसा कुछ ठोस मिला नहीं है, लेकिन फिर भी फाइनल रिपोर्ट अभी सबमिट करनी है, तीन महीने का और टाइम मिला है, तो देखते हैं कि क्या सबमिट करते हैं और कुछ निकल कर आता भी है कि नहीं। लेकिन एफ I की बहुत बड़ी होल्डिंग है, sixteen point thirty two percent की होल्डिंग एफ I के पास है, पब्लिक के पास two point seventy five percent की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास zero point twelve percent की होल्डिंग है, इंश्योरेंस के पास बड़ी क्वांटिटी सिक्स पॉइंट जीरो टू, और इसमें L I C बहुत बड़ा पार्टिसिपेटर है यहाँ पर। L I C के बाद बहुत बड़ी क्वांटिटी है। और देखो जो बेचने नहीं वाले हैं वो कौन है, प्रमोटर बेचेंगे नहीं, और अगर बेचेंगे तो क्यू I P के जरिए बेचेंगे आने वाले दिनों, क्योंकि, क्योंकि अदानी समझ चुके हैं कि भैया पब्लिक को अब ऑफर करोगे और क्या पता कि ना खरीदे तो भैया फ्लॉप हो जाता है I P O और नुकसान होता है वो अलग से, और नेगेटिव इमेज बन जाती है। तो वो अब क्यू I P के ज़रिए ही पैसा रेज करने का प्लान कर रहे हैं। अदानी एंटरप्राइज और अदानी ट्रांसमिशन में तो पैसा रेज होने वाला है क्यूआईपी के ज़रिए। इसके अलावा अदानी ग्रीन में भी रेज हो सकता है, उसकी भी खबरें आ रही है। टोटल को लेकर अभी तक, मतलब अदानी गैस को लेकर अभी तक कोई खबर नहीं आई, लेकिन आएगी तो डेफिनेटली उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन आप यहाँ पर देखो कि प्रमोटर के पास बहुत क्वांटिटी है, एफ के बाद बहुत बड़ी क्वांटिटी है, म्यूचुअल फंड भी ज़्यादातर बेचने वाले नहीं है और इंश्योरेंस कंपनी भी नहीं बेचेगी क्योंकि L I C के पास बहुत बड़ी क्वांटिटी है। तो फ्री फ्लोट है भैया यहाँ पर सिर्फ 2.75% का, जो कि पब्लिक के पास है, और उनमें से भी सब लोग नहीं बेचते, जिन लोगों को भारी नुकसान हो रहा होगा वो रखे रहेंगे अभी के टाइम पर। कुछ ही लोग होंगे जो ट्रेड्स कर रहे होंगे और उसी में भैया अप्स एंड डाउन्स का गेम चल रहा है अभी के टाइम पर। तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी है नहीं, तो भैया सिंपल डिमांड एंड सप्लाई का गेम चलता रहेगा यहाँ पर। और अदानी अगर आने वाले दौर में क्यूआईपी का प्लान भी करेंगे तो फ़ायदा उन्हीं का है, क्योंकि पैसा भी रेज हो जाएगा और जिनको बेचेंगे वो वो शेयर और रेगुलर ट्रेडर्स की तरह बेचते नहीं है, ठीक है, वो रखे रहते हैं अपने पास। तो ये भी हो सकता है यहाँ पर। देखिए ओवरऑल Adani Total Gas को लेकर अगर मैं बात करूँ तो एनर्जी को लेकर बहुत सारे सोर्सेज आने वाले दौर में आपको और बड़े मात्रा में एक्सप्लोर होते नज़र आ सकते हैं। चाहे देखो पहले ऑयल और गैस, पहले ऑयल था, ठीक है, फिर गैस बहुत बड़े पैमाने पर आया, फिर अभी ईवी की बात कर रहे हैं हम, फिर हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं हम, तो बहुत कुछ है। लेकिन फिर भी मैं मैं मानता हूँ कि गैस अभी भी गैसिफिकेशन जो है वो बड़े पैमाने पर नहीं हुआ है, अभी भी वहाँ पर बहुत बड़ा स्कोप है। और अदानी कोशिश कर रहा है अलग अलग स्टेट में अपनी पकड़ मजबूत करने को लेकर, लेकिन अलग अलग स्टेट्स में ऑलरेडी कई सारे दिग्गज प्लेयर्स हैं। चाहे हम इंद्रप्रस्थ की बात करें, चाहे हम गुजरात में जाए तो गुजरात गैस की बात करें, चाहे हम और किसी तरीके की बात करें तो है। लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ कि अदानी के पास भैया काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है और कंपनी बहुत बड़ा पैसा रेज भी करने वाली है आने वाले दौर में, और बड़े पैमाने पर कैपेक्स प्लान है उनका। तो अभी शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा सा पेन ज़रूर है, लेकिन अदानी अब अपने शेयर सेल के ज़रिए पैसा रेज करने की कोशिश कर रही है, जो कि बहुत अच्छी बात है। डेट लेने से बेहतर है कि भैया शेयर को बेचो, पैसा रेज करो, कैपेक्स को बढ़ाओ और अपनी कैपेसिटी को और बड़े पैमाने पर ले जाओ, प्रॉफिट रेवेन्यू बढ़ाओ और अच्छे से शेयर में ग्रोथ आ ही जाएगी, जो कि बड़ी बात है ये। और मुझे लगता है कि ये स्ट्रेटजी भी सही है। और Adani Total Gas के जहाँ तक मैं बात करूँ तो यार देखो, जब भी ये हज़ार के आसपास है ये अटकता ज़रूर है, लेकिन जब भी ये 600 से 700 की रेंज में आया है एक सपोर्ट बनता ज़रूर है। अगर आपके पास है तो रखे रहो Adani Total Gas का शेयर। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, तो मैं ये कहूँगा कि जब गिरना शुरू हुआ है तो एक दो दिन शायद थोड़ा सा और करेक्शन अगर आता है तो 600 से 700 रुपये के बीच में अगर ये मिलता है तो आप इनिशियल बाइंग की शुरुआत कर सकते हो, इनिशियल बाइंग की। अब काफ़ी लोग बोलेंगे सर आपने तो पहले बोला था कि 500 पे जाएगा, 600 पे जाएगा तब खरीदारी करना, तो अगेन तब सुप्रीम कोर्ट की पैनल से ऐसी अच्छी अपडेट नहीं आई थी। मैंने साथ में ये भी कहा कि देखो अगर कुछ ख़राब निकल कर आएगा तो दिक्कत की बात होगी, अगर कुछ ख़राब निकल कर नहीं आता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे कि मान लो कि कुछ दिन की अगर तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल जाती है हमें, ठीक है, और उसके बाद जब दो तीन महीने बाद सुप्रीम कोर्ट जो जो सेबी की फाइनल रिपोर्ट सबमिट होनी है, अगर वहाँ पर कुछ निकल कर आ गया तो वहाँ पर झटके लग सकते हैं उस उस हिसाब से। तो यही कहूँगा मैं आपसे कि भैया रिपोर्ट्स में क्या निकलेगा वो उसी के ऊपर डिपेंड करेगा। और जहाँ तक बात है Adani Total Gas की, मुझे लगता है कि थोड़ा सा और करेक्शन अगर यहाँ से बनता है, जैसे कि और यहाँ से आठ से दस परसेंट का अगर करेक्शन आता है तो ख़रीदारी के मौके बन सकते हैं यहाँ पर, अगर है तो रखे रहो। इसके अलावा अदानी की बहुत सारी कंपनी है, जैसे कि ग्रीन अच्छी खासी रफ्तार पकड़ रहा है, लेकिन हर बार हज़ार रुपये के आ, के आसपास आकर ये अटकता है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं अदानी ग्रीन के ऊपर भी बात करूँ तो कमेंट में अदानी ग्रीन ज़रूर लिखेगा। इसके अलावा अदानी ग्रुप की कौन सी कंपनी आपके पोर्टफोलियो में है, कौन कौन सी कंपनी को आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं।
तो वीडियो को एंड करो उससे पहले जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको इस यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code इस्तेमाल करोगे HSA20 तो आपको 20% का डिस्काउंट भी यहाँ पर मिल जाएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Adani Total Gas के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.